हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल हर दिन टेक्निकल पर। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे।
भाइयों तो यहाँ हम लोग आज देखेंगे कि किस तरह से pbt 501 का सर्किट आगे काम करेगा, कैसे ड्रॉ करेंगे और किस तरह का ये आगे कनेक्शन रहेगा। तो चलिए देखिए, ये पिछले सीरीज़ में आपने देखा था कि हमने यहाँ इस तरह से ये पूरे बोर्ड को बता दिया था करके कि 60 वोल्ट और बेस कलेक्टर फीडबैक के लिए वाइट वायर है, एमीटर, बेस और प्लस 60 वोल्ट की सप्लाई यहाँ इस तरह से दिखा दिया था। और इसका जो ट्रांजिस्टर रैक होती है, जिस प्लेट पे ट्रांजिस्टर माउंट होते हैं, वो कुछ इस तरह से बना दिया था पूरा, ठीक है। अब इससे आगे का हम देख लेते हैं कि इसे आपस में कैसे कनेक्ट करेंगे ड्राइवर बोर्ड को और इस सारे सर्किट को। तो यहाँ देखिए, यहाँ इसका साउंड आउटपुट transformer कुछ इस तरह से बनाया है मैंने, जो ये मॉडल इसका। तो एक ई वन यानी कि फीडबैक वाला हमारा वायर यहाँ लगता है, कॉमन का यहाँ लगेगा क्योंकि ये सिंगल फीडबैक transformer होता है, तो एक ही इसमें हमारा टर्मिनल होता है, यानी कि टोटल दो टर्मिनल मिलाएंगे आहूजा में, जबकि तीन मिलते हैं क्योंकि उसमें दो फीडबैक लाइन होती है और एक कॉमन होता है, ठीक है। यहाँ देखिए common two ohm, four ohm, common सत्तर वोल्ट और हंड्रेड वोल्ट यानी कि सौ वोल्ट की लाइन ये यहाँ रहती है, सेवेंटी वोल्ट हंड्रेड वोल्ट ये हो गया। तो ये एक transformer है जो साउंड आउटपुट transformer है, ठीक है। ये आपने यहाँ देख लिया। अब देखिए power supply बहुत ही आपको नॉर्मल वे में समझा देते हैं हम कि जिस तरह से पहले भी थी। तो यहाँ transformer लगा रहता है रेक्टिफायर के साथ में, इस तरह से बनी रहती है। और यहाँ देखिए ये सिर्फ हमारा माइनस रहेगा, ये प्लस रहेगा, जैसा कि पिछली बार भी बताया था। थोड़ा सा उसमें ये इमेज जो है मेरे पास वो रिवर्स नहीं हुई थी, या किसी कारणों से कई बार हम कुछ काम कर रहे होते हैं, कुछ गलत हो जाता है तो कंट्रोल जेड से उसे वापस करते हैं, तो हो सकता है उसमें ये रिवर्स हो गई होगी या फिर किन्हीं कारणों से रह गई थी। लेकिन मेरे सब्सक्राइबर भाई हैं जो वीडियो को काफ़ी गौर से देखते हैं, तो उन लोगों ने नोटिस किया कि इसका माइनस का सिरा है वो नीचे की तरफ रह गया था, जो गलत हो गया था एक्चुअली वीडियो में। तो चलिए धन्यवाद है उनका, और धन्यवाद इसलिए भी है कि आप वीडियो गौर से देखते हैं। और इतना तो मुझे विश्वास है कि जो मेरे भाई मेरे वीडियो देखते रहे होंगे वो कैपेसिटर में या फिर कहीं थोड़ा बहुत भी गलती होती है तो समझ तो जाएंगे ही, उसमें कोई दोहराई की बात नहीं है। तो कैपेसिटर वाला बहुत ही नॉर्मल सा इश्यू था, जिसे आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं कि क्योंकि माइनस की पट्टी उस पर होती है और जिस तरफ नहीं होती है वो हमारा प्लस का सिरा होता है। तो चलिए इस तरह से यहाँ कंप्लीट कर देते हैं। पिछले बार ब्लैक कलर था, इस बार सेम जो कलर हमारा लगना चाहिए उस पर वही हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो जो ड्राइवर बोर्ड में और बाकी का हमने ट्रांजिस्टर रैक के लिए जो यूज किया है वही है। तो बहुत बड़ा वीडियो देखिए आज नहीं होगा, छोटा सा ही वीडियो होगा, लेकिन आपके बहुत काम आएगा कि ड्राइवर बोर्ड को किस तरह से हम कनेक्ट कर सकते हैं हमारी ट्रांजिस्टर रैक के साथ में, ठीक है। तो यहाँ ट्रांजिस्टर की बात अगर की जाए तो जैसे कि ये देख रहे हैं तो टू एन सैंतीस तिहत्तर जो ट्रांजिस्टर होता है वो हमारा एन पी एन ट्रांजिस्टर है। और ये देखिए दोनों ही रैक एन पी एन ट्रांजिस्टरों से बनी हुई हैं। एक पे पॉजिटिव सप्लाई हमारी काम करती है और एक पे नेगेटिव सप्लाई काम करती है। दोनों को एम्पलीफाई करते हैं ये। और जो फाइनल सिग्नल होता है हमारा वो यहाँ वाइट वायर के थ्रू आता है, लेकिन वाइट को हम यहाँ दिखा नहीं सकते इसलिए येलो डाल रखा है। तो आज इसमें फाइनल दिखाएंगे हम कि साउंड आउटपुट transformer तक किस तरह से वायर लगे होते हैं और इस ड्राइवर बोर्ड से किस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखिए, सबसे पहले हम माइनस सिक्सटी वोल्ट जो होता है अराउंड हमारा उसको कनेक्ट कर लेते हैं। पॉजिटिव सप्लाई भी कनेक्ट कर लेते हैं, जैसा कि हाँ ये इस तरह से हो गई है। तो नीचे और ऊपर दोनों सप्लाइयाँ जुड़ गई हैं हमारी। अब उसके बाद से देखिए बेस हम कनेक्ट कर लेते हैं ऊपर का। तो ये जो हमारा बेस है नेगेटिव साइड का वो हमने कनेक्ट कर लिया है। कलेक्टर है वो भी कनेक्ट कर देते हैं। देखिए यहाँ से निकलेगा सीधा यहाँ आ जाएगा। देखिए कलर कोड भी इसलिए लिया गया है कि आपको कोई कन्फ्यूज़न ना हो, सारा ही कलर कोड को लेके चलते हैं इसीलिए से कि आप अगर ना भी हो तो लिखे हुए से आप सीधे सीधे मैच कर दें कलर को, तो आपकी वायरिंग कंप्लीट हो जाएगी एक तरह से, सिर्फ ये येलो वायर को छोड़ के, क्योंकि ये यहाँ मैंने येलो कर दिया है जबकि वाइट होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए नीचे का बेस जो पॉजिटिव साइड का है वो हम बेस से लगा देंगे। थोड़ा ब्राउन कलर का है ये। तो आगे देखिए एमीटर जो है एमीटर पे चला जाएगा, सीधे जुड़ जाएगा। अब जो दो टर्मिनल बचते हैं हमारे, दोनों ही आपस में कनेक्ट हैं जैसे कि आप देख रहे हैं। तो यहाँ देख लीजिए दोनों टर्मिनल एक ही साथ जुड़े हुए हैं और ये सीधे हमारे फीडबैक वाली लाइन से जुड़ जाएंगे, क्योंकि यही हमें स्पीकर लाइन है एक्चुअली यही। तो इस तरह से जुड़ जाते हैं। और देखिए <clears throat> एक तरह से यही लाइन हमारी यहाँ से ट्रैक होते हुए देखिए यहाँ से ऐसे ऐसे होते हुए और इस तरह से होते हुए जाती है और आगे ये एक प्रीसेट के थ्रू इस बी यू एल ई डी का जो मीटर है उसकी आईसी पर चली जाती है। तो इसको हम किसी अगले चैप्टर में क्लियर करेंगे, आज तो नहीं कर पाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा फिर। तो यहाँ देखिए ये वायरिंग कंप्लीट होती दिख रही है यहाँ पे। अब इसमें ग्राउंड का जो है हमारा वो आ, इस वाले सेगमेंट से है, तो ग्राउंड का हो सकता है आगे कुछ प्रॉब्लम आई हो उसमें, तो देखते हैं आगे। तो यहाँ इस तरह से ये कनेक्शन हो गया और आगे देख लेते हैं। आगे यहाँ इस तरह से ये हमारा Power supply सेक्शन है वो भी यहाँ नीचे हमने ड्रॉ कर लिया है, क्योंकि इसे हम पूरा ही कनेक्ट करेंगे इस सेगमेंट में। तो यहाँ देखिए इस तरह से हमारा जो माइनस है, नेगेटिव सप्लाई है जो, वो सीधे आके हमारी जुड़ जाएगी सीधे नेगेटिव सप्लाई की तरफ, और जो पॉजिटिव है वो पॉजिटिव वाली आके पॉजिटिव से यहाँ जुड़ जाएगी, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया, कलर से कलर मैच हो गया, हमारी सप्लाइयाँ भी क्लियर हो गई हैं। अब बचता है ज़ीरो वोल्ट, तो हम यहाँ ज़ीरो वोल्ट भी लगा देंगे, क्योंकि देखिए यहाँ ये हमारा जो ग्राउंड होता है वही ज़ीरो वोल्ट है, तो ये यहाँ इस तरह से कनेक्ट हो जाता है। तो देखिए तीनों वायर जो हमारे हैं सप्लाई के वो एक्चुअली कनेक्ट हो चुके हैं इस पूरे सेगमेंट में, यानी कि ड्राइवर बोर्ड और ट्रांजिस्टर रैक में दोनों में। और आगे और समझ लेते हैं एक बार साउंड आउटपुट transformer जो कि बताया था मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही, तो ये हमारा वो साउंड आउटपुट transformer है और किस तरह से जुड़ेगा वो हम देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ से जो हमारी ग्राउंड की है ज़ीरो वोल्ट की लाइन है वही आगे जाएगी और इसमें से जाके कॉमन पे लग जाएगी जाके, और अगला वाला जो हमारा है वो ई वन सीधे सीधे इस लाइन से जुड़ेगा जो फीडबैक वाली लाइन होती है उससे। तो ये यहाँ से साउंड आउटपुट हमें इसी से मिलता है, बाकी ये कॉमन है तो ये एक हमारा फीडबैक हो जाता है। और कॉमन टू ओम फोर ओम और ये इस तरह से आउटपुट यहाँ मिलती है आपको। हॉर्न यूनिट के लिए नीचे हाई वोल्ट की लाइन मिलती है और बॉक्स के लिए यहाँ हमें ये जो आउटपुट है टू ओम और फोर ओम की वो मिलती है। तो ये देखिए इस तरह का आज का था, बाकी जो बचता है वो अगले किसी हम वीडियो में क्लियर कर लेंगे। आज हमारा जो था वो सिर्फ इतना ही था कि सिर्फ power supply और साउंड आउटपुट transformer किस तरह से कनेक्ट होते हैं ड्राइवर बोर्ड के साथ में। तो उम्मीद है इससे आपकी हेल्प होगी और मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया आप लोगों ने तो कर, कर लें, आपको इस तरह के और भी वीडियो मिलते रहेंगे। तो पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।